बगहा में गंड़क नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी के कारण नेपाल सीमा के पास जंडू टोला SSB कैम्प में पानी घुज गया है। कैम्प में तीन फीट पानी बह रहा है। SSB जवानों ने आसपास के उचे इस्थानों पर ठिकाना बनाया है। वानी आसपास के इलाकों से भी रस्क्यू का लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भेजा जा रहा है। गंड़क नदी के जलस्तर में वृद्धी के बीच लगादार हो रही बारिश ने लोगों की परिशानी बढ़ा दी है। वालमी के नगर गंड़क बराच से चार लाग चार हजार क्यूजिक पानी डिस्चार्ज होने के बाद हालात बेकावू हो गए हैं। पालमी के बाद हो यह पालमी के बाद हो जाद हैं।